मुझे इस बात की जानकारी मिली है कि भारतीय जनता पार्टी के मंडी के सांसद रामस्वरूप शर्मा जी दिल्ली से मंडी पहुँचे और कैसे पहुँचे, किसकी परमिशन से पहुँचे, इस बात की हमें बहुत हैरानी है। दो दिन पूर्व जो देश के प्रधानमंत्री हैं, वो सबको नसीहत देते हैं कि मैं स्वयं भी घर पे हूँ और आप सब लोग घर पे रहें और उसके बाद इस तरह की बात होती है। आज आ, मैं ये जानना चाहूँगा कि हिमाचल प्रदेश के हजारों लोग जो है प्रदेश से बाहर हैं, हमसे बात करते हैं, प्रदेश में आना चाहते हैं, लेकिन लॉकडाउन के चलते उनको परमिशन नहीं है। दूसरी तरफ से भारतीय जनता पार्टी के सांसद तमाम नियमों नियमों को, कानून को धत्ता बताते हुए जो है मंडी पहुँच जाते हैं। मेरा सरकार से अनुरोध है कि इस बात की पूरी जाँच होनी चाहिए। क्या इस प्रदेश में दो तरह के मापदंड है? एक मापदंड गरीब लोगों के लिए, प्रदेश के जो साधारण लोग हैं उनके लिए, दूसरा मापदंड जो है भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के लिए। ये कृपा करके बताने का प्रयास करें और अगर उन्होंने नियम और कानून की उल्लंघना की है तो उनके खिलाफ जो है निश्चित तौर पे कार्रवाई होनी चाहिए।
प्रदेश सरकार ने भी नोटिफिकेशनें जारी की हैं और कहा है कि जो भी लोग प्रदेश से बाहर से प्रदेश में आएँगे उनको 28 दिन क्वारंटाइन किया जाएगा और जो लोग अपनी ट्रैवल हिस्ट्री को छुपा रहे हैं उनके खिलाफ 307 का मुकदमा जो है वो दर्ज किया जा रहा है, जैसे जमातियों के खिलाफ हुआ और कल दो पत्रकार आए उनके खिलाफ हुआ। लेकिन बड़ी हैरानी की बात है, मंडी के एमपी रामस्वरूप शर्मा जी बिना किसी को बताए प्रदेश में एंटर किया, बिना क्वारंटाइन हुए वो दिल्ली से जोगिंदर नगर पहुँच गए। वहाँ पर मीडिया से उन्होंने बात की, एक अखबार को उन्होंने अपना फोटो भी खींचने दिया जो सोशल मीडिया पर काफी वायरल है। वो अकेले नहीं आए, उनके साथ तीन लोग और भी आए। इन चार लोगों ने एक तरह से कानून का वायलेशन किया है, प्रधानमंत्री के आदेशों की अवहेलना की है, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने साफ कहा है कि जो जहाँ है वो वहीं रहेगा। मैंने डीजीपी हिमाचल प्रदेश को एक मेल भेजी है और मैंने उनसे आग्रह किया है कि मंडी के जो एमपी रामस्वरूप शर्मा हैं वो अपने साथ तीन लोगों को और लेकर बिना किसी प्रशासन को बताए आए हैं, इसलिए जल्द से जल्द मंडी के जो एमपी हैं और उनके साथ जो तीन लोग और आए हैं इन पर एफआईआर दर्ज हो, ताकि एक एग्जाम्पल सेट हो कि प्रदेश में किसी के साथ अलग अलग कानूनों के तहत कार्रवाई नहीं हो रही, हर एक के साथ समान कानून के तहत कार्रवाई हो रही है।